हेलो एवरीवन, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं sabudane ki kheer की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलें इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए प्लीज़ वीडियो को कम्प्लीटली देखिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब इसके लिए हमने लिया है 100 ग्राम साबूदाना। ये बड़ा वाला साबूदाना है। कटोरी से अगर इसे नापेंगे तो ये एक कटोरी के बराबर है। इसे हमने अच्छी तरह से वॉश किया और वॉश करके 6 घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। ये देखिए, ये अच्छी तरह से भीग चुके हैं। मैं आपको इसे दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बहुत अच्छी तरह से सोख हो चुके हैं। अब इसमें हम कुछ मेवे ले रहे हैं। कटी हुई बादामें हैं, कटा हुआ नारियल है, किशमिश है और 4 अदद हरी इलायची है। आधा कप शक्कर या 120 ग्राम शक्कर ले लें या फिर स्वाद अनुसार शक्कर ले लें। चलें इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पतीली को गैस पर रखकर गैस की फ्लेम को ऑन कर दीजिए। फिर उसमें साबूदाना और 1.5 कटोरी पानी डाल दीजिए। अब इसे हम ढककर धीमी आंच पर 15 मिनट के लिए पकाएंगे। साबूदाने को पकते हुए पूरे 15 मिनट हो चुके हैं। हम इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये पूरी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसे हम ढककर एक साइड पर रख देंगे। अब हमने 1 लीटर गर्म दूध लिया है। दूध को हमने पहले से गर्म कर लिया था। इसे हमने दोबारा गैस पर चढ़ा लिया है और थोड़ा सा गर्म कर लिया है। हमें जब भी साबूदाने डालना है इसमें गर्म दूध में ही डालेंगे। अब इसमें हम साबूदाने बॉईल किए हुए डाल देंगे। देखिए, साबूदाने इसमें डल चुके हैं। अब इसे हम अच्छी तरह चलाते हुए धीमी आंच पर हमें पकाना है। खीर को हम गाढ़ा होने तक पका लेंगे। अब इसमें हम इलायची डाल देंगे। इलायचियों को हाथ से थोड़ा खोल लीजिए इस तरह से और इसमें डाल देंगे। इससे इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। खीर को हमें चलाते हुए 2 मिनट के लिए और पका लेना है। ये देखिए, ये थोड़ी थोड़ी गाढ़ी होने लगी है। अब इसमें हम डाल देंगे शक्कर। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अब इसमें हम डाल देंगे मेवे। सबसे पहले इसमें हम डाल देंगे कटे हुए नारियल। इसे आधे मिनट के लिए हम पका लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे किशमिश और बादाम। 4-5 मिनट के लिए इसे और पका लेंगे। ये देखिए, ये पककर रेडी हो चुकी है। अब इसे हम बाउल में निकाल लेंगे। खीर को रखने से ठंडा होने के बाद ये गाढ़ी हो जाती है, इसलिए इसमें दूध की मात्रा ज़्यादा ही रखें। जायके वाली स्वादिष्ट खीर बनकर तैयार हो चुकी है। इसे हम कटे हुए बादामों से गार्निश कर देंगे इस तरह से। तो आप भी कब बना रहे हैं खीर, मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल का आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अलविदा।